सभी को नमस्कार के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्रिपा करके कर लिए धन्यवाद सभी को नमस्कार मैं डॉक्टर अनी चुटानी इस यूट्यूब एपिसोड में आपका स्वगत करता हूँ आज हम बात करेंगे मृत्यू के पश्चात मनुश्य के लिए किये गए करम कांड क्या उसके लिए सार्थक्सिद होते हैं अशा है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होगा नहीं किया तो क्रिपा करके कर लें ताकि हमारा होसला बढ़ता जाए मैं एक ब्लोग बढ़ रहा था जहां पर इसके उपर चर्चा हो रही थी उनमें एक संगीता जी है उन्होंने एक उस ब्लोग में लिखा है कि मुझे लगता है समाज में स्थापित करम कांड और रीती रिवाजों पर चर्चा होनी चाहिए कि ये समाजिक्ता और परिवार के लिए कितने अवशक है और कितने अनावशक है आज की युग में कई बार देखने में आता है कि हम ऐसे रिवाजों को त्याग देते हैं जिन से परिवार और समाज का धाचा स्रिधर्ड होकर एक सुत्र में बंदता है लेकित ऐसे रिवाजों को अपना करकते हैं जो कोई व्यक्तित वहित के सादन होते हैं यनि समाज में जितने भी प्रचलित करम कांड हैं यदि हमारे लिए फैदे मंद हैं तो हम उसको करते हैं जो उप्यूग्त हैम वो नहीं करते ही, जो अनप्यूग्त हैम वो करते ही, यह संगीता जी ने एक ब्लॉग में लिखा है, जैसे उन्होंने कहा, की एक मेरे रिस्ते में किसी के डैथ होई तो उन्होंने इसको शाल उड़ाया, अब हो तो एक मांसमान का सूचक था, लेकिन हर परिवार के सदस्याने शाल को उड़ाया कम से कम पचास शाले उनके ओपर शरीट के ओपर हो गए अब ये एक रिती रिवाज है या एक सम्मान तो दिया लेकिन ये जरूरी पचास शाले ओढ़ने जरूरी थी इस एक शाब को इसके लाबा एक और महक जी है वो लिखते हैं इस ब्लोग के आंसर में कि मृत्यू प्रत्त मृतक की अस्तियों को विसरजित करने का करमकार्ड हमें मन की शांति प्रदान करता है लेकिन अपनी मन की शांति के खातिर नदी के जल को पृदूशित करना किस प्रकार से उचित है इसी प्रकार मृतक की दे को इस्त्री के द्वारा मुखागनी दिये जाने को कई धर्मों में मानेता प्राप्त नहीं है छोटे शैरों कस्मों और गामों में तो शवियात्रों में इस्त्रीयों का जाना सर्वता निशेद है भले मृतक की हो या पुरुष या मृतक के अपने घर का कोई पुरुष समन्दी ही क्यों न हो एक और मंदना जी हैं वो लिखती हैं इस ब्लोग के उत्तर में मेरे ख्याल से जीते जी अगर किसी को सम्मान दे दिया जाए तो वही काफी है सिर्फ रिवाज के नाम पर कुछ करना कोई उचित्या नहीं रखता क्योंकि रिवाज हमारे ही बनाए हुए हैं और उन में सम्मे के साथ बदलाव आते रहते हैं और सम्मान हमारा दिल में होना चाहिए वैसे जो भी मरकर पंचतत्व में लीन हो गया फिर वैस शरीर रह जाता है जब उसे जलाया जाए या दफनाया जाए कोई भी तरीका अक्तियार किया जाए तो जीव था वो गया वो सिर्फ समाज को दिखाने के नाम पर ही किया गया ऐसा लगता है ढूंग परतीत होता है जैसे सब शराद करते हैं मकर जीते जी अपने माबाप को पूसते भी नहीं अगर सची शर्दा है तो उस पैसे को किसी नेक काम में लगाया जाए और किसी गरीव को भोजन करवाया जाए तो शायद ज़्यादा आतमसंतुस्टी मिले बजाए पंडितों को देने के क्योंकि रिती रिवास के मताबिक तो पंड़त को एक ही घर में खाना खाना चाहिए लेकिन पंड़त जी ना जाने कितने घरों में जाते हैं और कहीं भी भर पेट नहीं खाते लेकिन ऐसा रिवास के नाम पर नहीं होना चाहिए इसके अलावा एक संगीत सुरूप जी लिखते हैं कि रिती रिवाज और करम कांडो की बात की है तो भी रिती रिवाज समाज के द्वारा ही निधारित होते ही जहां तक मितक पर शाल डालने का रिवाज है अधिक बोज ना होते हुए बस ये दिखावा ही है क्योंकि वो सारे शाल शमों को जलाने से पहले उतार दिये जाते हैं और शवद हाकिस्तान पर जो लोग होते हैं उसे वो ले जाते हैं हाँ उस वक्त ये सब करना शायद मांसिक संतुष्टी दे जाता इससे भेचर तो ये होता कि जिसको शाल चड़ाया जाना हो उसके नाम पर ही ग्रीबों में पाट दिया जाए लेकिन यहां तो गिना जाता है कि कितनी शाल चड़ी अर्थात कितना भरा पुरा प्रिवार था इसका अंदाजा भी शाल की गिंती से लगाया जाता है कहने कार्थ ये है कि मरने वाला तो चला गया बाकि जो कुछ भी किया जाता है या तो अपनी मन की शांती के लिए किया जाता है या समाज में दिखावे के लिए किया जाता है तो दिखावा बंद कर दिया जाए तब ही बेतर होगा रही अस्तियों की विसर्जन के बात तो हर धर्म में अलग-अलग तरीके से अंठिम संसकार होती ही असल में तो मृत शरीर को ठिकाने लगाना होता है वैसे ये शबद तो एक नहीं बोलना चांगा ठिकाने लगانा होता है कि शरीर को साधर पुर्वक धासंसकार अधाससकार या जो भी दिफनाते हैं वो करना चाहिए राज भाटिया जी एक बोलते हैं यह ब्लोग हैं अलग-अलग लोगों के अलग-अलग विचार हैं करम-कांड के बारे में जो आप सुन रहे हैं अंत में हम अपना आपको निश्क्रश बताएंगे हम क्या समझते हैं यह कहते हैं कि राज भाटिया जी कहते हैं कि रिवास तो सभी अच्छे हैं लेकिन समाज के हिसाब से बदलते भी हैं अब सामुहिक भोज या उस समय घर पर आई बेटियों को बुआ, मासी, अन्य रिस्तों में लड़कियों को हमारे या कपड़े देते हैं और फिर कुछ रिस्तेदार सुक दुख के मुकों पर ही मिल पाते हैं और फिर सभी मिलकर अपनी जिम्मेवारी निभाते हैं जिसके करण उस परिवार के लोगों को हिम्मत मिलती हैं donors जो के इस अपने अपने खांदान की सभी लड़कियों को सूट का कपड़ा और नगत दिया और पगड प्यार और अपना पन था वो बहुत बेश्किंती था और मुझे लगता था कि ऐसे मोकों पर जिनके पास पैसा नहीं होता उन्हें भी लोग मदद दे तो अच्छा है यही मोका है जब हमें अपने बच्चों को बताने का मोका मिलता है कि हमारे कितने रिस्तेदार हैं और कहां कहा रहते हैं लेकिन कई करमकांड गल्त भी हैं जो सिरफ पंडितों ने प्रोहितों ने लूटने के लिए बनाए हैं बस उनसे बचा जाए तो ठीक है और ये करमकांड सभी देशों में सभी धर्मों में होते हैं मरने वालों पर इन करमकांडों का क्या आसर होता है कहते मु अब एक सम्वेदना के स्फर में एक और विचार आया है इनका नाम है शयद शोबना चोरे इन्होंने कहा है कि यदि हम आत्मा को मानते हैं आत्मा आप आत्मा को मानते हैं नहीं यदि नहीं तो फिर सब करम कांड फजूल के बाते हैं प्रंक तो फिर भी जिसे से शोक संत्रिप्त परिवार का दुख कुछ कम हो सके उसको कर लेने में बुराई ही क्या है। यदि हाँ तो फिर इन करम कंडों का मतलब सता ही हो जाता है। माना जाता है कि स्थूर शरीर के पीछे एक सुक्षम शरीर होता है जो आगे यात्रा करता है। और उसी शरीर में मृत्र की बासनाई सुक्षम में होती है। मृत्यू के समय के हिंदू रिती रिवाजों के पक्ष में दिया जाने वाला एक तत्या ये कहती हैं कि मुझे प्रियकर है जिसके नुसार इतने सारे करम कांडों में उल्जनों के कारण शोक संत्रित परिवार क्रिया शील रहता है और वरना दुख की पीड़ा असैनी हो सकती है और दीप डिप्रेशन की स्थिति भी हो सकती है ये एक शोबना चोरे जी कहा रही है एक ललित शर्मा जी कहते हैं कि प्रथा कोई भी आरंब होती है इसका आरंबिक सुरूप अच्छा ही होता है लेकिन जब इसका प्रसार और विस्तार हो जाता है तो कू प्रथा में घ्रिया भिन है हमारे धर्म और समाज में देवासन के बाद एका अगनी संसकार करने की प्रंपना है जिसे अंतिम संसकार के पश्चाथ और किसी प्रकार के संसकार के अवशक्ता नहीं है लेकिन कालंगतर में इसके साथ लोकाचार के साथ जोड़ दिया गया क्योंकि Männer घर में घटना होती थी, उसको सामन्य होने में थोड़ा वक्त लगता था, प्रिवार में सभी वितारगी नहीं होते हैं, मित्र के साथ कईयों का नहे होता है, इन प्रमप्राओं के अरंभ में यही राह होगा कि प्रिवार के सभी रिस्तेदार और इश्ट मित्र 10-12 दिन एक स रही और इससे परभावित प्रवार को शक्ति मिल सके, उबरने की शक्ति मिल सके, जो सामिक्ता से ही प्रकट होती है, समाज में प्रमप्रा का चलन इस संपन व्यक्ति के द्वारा ही होता है, और सुरुबा की लोग भी इसका पालन करते हैं, देपर शाल डालने जैसी प्रम हैदारी दी गई होगी, तब ही से ये प्रमप्रा चलिया रही है, हमारे यहिंदों के एक जाती है, जिसमें अन्थिम संस्कार दफना कर किया जाता है, दफनाने से पूरव उस पर जितने भी चादर यनी चड़ाए जाते हैं, उसे वहीं पर उसके प्रिवार के करीबी प्र ही होता है, कि सब प्रमप्राएं और लोकाचार अवशक्त्या के अधार पर ही निधारित किये गए हैं, जैसे एक पगडी रसम की प्रमप्रा है, इसे सभी लोग मानते हैं, कि यहां तक आदिवास्यू में भी इसकी पगबंदी की रसम कहा जाता है, इसका अर्थ है कि प्र प्रिवार के मुख्या के रूप में समर्थन देते हैं, अंत में ग्राम पंचायत की तरफ से भी एक पगडी पनाई जाती है, जो कि समस्त ग्राम के समर्थन का भोतक है, साथ में रपए पैसे देने की प्रमप्रा इसलिए पड़ी होगी, कि इस रूप में प्रिवार की कु देखिए, अभी आपने जो एक में ब्लोग पड़ रहा था, उसके अनुसार जो लोगों ने बताया कि करम कांड का क्या महतब होता है, अपने अपने विचार उन्होंने पेश किये, किसी ने बोला कि ये विचार जो करम कांड हम करते हैं, ये एक दिखावा है, किसी ने बो उड़ते हैं, तो पचास शाले उसके अपर बोड़ी को पर पड़ जाती हैं, तो ये एक दिखावा मतर है कि हमारे कितने रिच्देदार है, कितने नहीं है, और इसके लावा एक ने बोला कि ये हम इस शव को मन के शांती के लिए इसको हम जल में फैंक देते हैं, नदियों में फैंक देते हैं, नदियों को अपवितर कर देते हैं, तो ये भी नहीं होना चाहिए, ये एक दिखावा है, तो किसी के विचार ये थे कि ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, कि इनसान को मान समान करना चाहिए, अंतेश्टी आदर पुरव करनी चाहिए, और कोई तो रिवाज समाज नहीं बनाए हैं, और इसके लावा आदिवासी भी मनाते हैं इसमें, रसम पगड़ी की, जब कोई एक गाओं का, परिवार का मुक्या मर जाता था, तो इसके बाद, उसके बाद कौन इसका मुक्या होगा परिवार में, उसको पगड़ी बना कर, कि चीक नहीं है, क्या चीज है, शक्ती हमारे से क्या चाती है, हम ये बात करते हैं, देखे, स्रिष्टी में इनसान को इन आँखों से कुछ भी दखाए नहीं देता, भले ही जीव हो या नरजीव हो, प्रंतु एक ना एक दिन सब का अंथ आविश्यक है, कुदृत का भी ये नि बनाया है, प्रंतु अंथ उसका भी निश्चित है, अर्थात जो संसार में आया है, एक ना एक दिन वो संसार को छोड़ कर जाना ही है, उसने, जैसे मैंने पहले बताया था, कि इनसान में वैसे दो प्रकार की शक्तियां मुझूद होती हैं, ये कहना तो एक समगाती शक्त है, शक्ति तो एक ही होती है आत्मा, इश्वर कण कण में हर जगा है, चलो आपको समझाने के लिए बोलते हैं, कि इनसान में दो प्रकार की शक्तियां होती हैं, जिसे चेतन शक्ति कहा जाता है, आत्मा कहा जाता है, इनसानी शक्ति कहा गया है, वो करम फल भोगती है, जीवात्मा भी उस शरीर से निकल जाती है और उस शरीर शभ बन जाता है। तब वो अपना जैसे इंसान पुराने वस्तरों को त्याग कर नए वस्तर धरण करता है। ये तो धीतर में भी कहा गया है उसी प्रकार वो चेतन शक्ति आत्मा जीवात्मा उस शरीर को त्याग कर निया शरीर धारन कर लेती है अब देखिए अब हम इसके बारे में बात करेंगे कि यहां ये विचारणिया है कि मृत्यू किसकी होती है हर धरम में जनम मृत्यू विवा आदी के समे अपने अपने कुछ रिती रिवाज बना दिये जाते हैं इसी तरह मृत्यू परांथ जो समाज के रिती रिवाज होती हैं सगे समंदी उनिक एनुसार मृत्य देह का दासनस्कार करते हैं इसके अपरांद कई वर्षों तक तरहां तरहां के करम कांड किये जाते हैं प्रशन है कि मृत्यू के अपरांद उस मुनुश्य के लिए किये गए करम कांड क्या उसके लिए आर्थिक्सित होते हैं? सार्थिक्सित होते हैं? देखिए मृत्तु के अपरांच सगे सबन्दी जो भी कुछ इनसान के लिए कर्या करम करते हैं उसे उस जीवात्मा को कोई लाब नहीं पहुंसता है क्यूंकि जीवात्मा कर्मों का फल का भुगतान करना होता है जो उसने जीते जी किये होते हैं प्रंतु समाज में क्या देखा जाता है आम तोर पर कुछ ऐसे रिती रिवाज बना लिये जाते हैं कि मृत्त के सिर की तरफ अनाज रखना धिया जलाना हाथ से पैसो का रखना हाथ में पैसो का रखना पिंडि छुडाना रास्ते में मटका फोरना दिया दी ये तो इनसान का अपना बिश्वास है जिससे उसको मांसिक संतुष्टी मिलती है सत्या तो ये है कि मृत प्राणी को इन करम कांडों से कोई लाब नहीं होता है ना ही इश्वर इससे परसंद होते हैं ना ही नराज होते हैं तो फिर अंतिम संसकार के समय हमें क्या करना चाहिए ये हम आपको बताएंगे शोट में वैसे इसका हम अलग वीडियो बनाएंगे कि अंतिम संसकार कैसे किया जाना चाहिए लेकिन ये चैप्टर यहां से चल रहा है एपिसोड तो हम शोट में आपको बताएंगे सबी से पहले आपको इसका सानाश अब सुना देते हैं सबी प्राणियों में जैसे मैंने बताया कि इस इंसान इश्वर की सरफसेश रचना है उसे ही इश्वर ने सबी प्राणियों का सरताज बनाया इंसान पर करम फल का नियम लगू होता है इनसान तब तक करम करता है जब तक वैज जीवीत रहता है उसे जीवन में जो कुछ भी मिलता है सबी उसे अपने करमों का फल मिलता है इसलिए मृत्यू प्रांथ भी उस जीवात्मा को निया जीवन भी उसके द्वारा किये गए करमों के अधार पर मिलता है ये विशेश बात सुनिए और उसके जीवन में जो कुछ घटित होता है सिरफ और सिरफ उसके करमों का फल होता है ना की मृत्यू परांथ जो करम कांड किये वो उसको फैदा करते हैं इसलिए सगे समंदी मृत्य उप्राम इस इनसान के लिए जो भी क्रिया करम करते हैं उसे जीवातमा को कोई भी लाब नहीं होता अब थोड़ा सा हम आपको हिंट दे देते हैं कि आप जैसी ये बता तो दिया लेकिन मन में थोड़ा प्रशन आड़ता है कि हम अब क्या करें जैसे शाल ओड़ाया था शव को जब चोथा होता है कि जला दिये जाता तो उसकी राख को कहां कहां विसर्जन करना चाहिए ये क् कि आपने विचार सुने हम इसके आपको थोड़ा अंथिम संसकार के विशे में थोड़ा साथ बताते हैं क्योंकि इंसान सरशेष्ट प्राणी है इसलिए उसका अंथिम संसकार भी आदर सत्कार से किया जाना चाहिए व्यक्ति के मृत शरीर को अंवरत जल जैसे आज की डे संसकार सहीत मृत्य शरीर पर लिटा देना चाहिए क्यों क्योंकि हर प्राणियों में 84 लाख प्राणियों योनियों में इश्वर ने इंसान को क्राउन ओफ दा क्रियेशन बनाया है जिन भी समंधियों ने उस मृत्तिक श्रीर पर कपड़ा तेरी डालना है वो डाल सकते है अपनी मन के भावना के नुसार लेकिन यदि आपके पास पैसे नहीं है और आप डाल रहे हो तो भी गलत है मलब दिखावे के भक्ती नहीं करनी है दिखावे की हर चीज नहीं करनी है इसके बाद शैय को उठाकर आदर सहीत इश्वर का गुणगान करते हुए उनका अंसिं संसकार किया जाना चाहिए और उसके जो पाउं है शमशान घाट की तरफ होने चाहिए और ले जाना चाहिए वहां उस शव को चिता पर रखकर अग्री देने से पहले हमें एक शक्ति को प्रासना जरूर करनी चाहिए जैसे एक शोट में आपको मैं बता जिता हूं कि है अन हम आपकी चरणों में हाथ जोड़कर सिर जुखाकर मिनमर भाव से प्राता करते हैं कि आप स्रिष्टी के रचाईता हैं पानन करता हैं सहार करता हैं आप सत्य नय प्यार के प्रतीक हैं आपकी इच्छ से ही जीव धरा पर आता है और आपके ही बुलावे पर निश्चित ज जीविन जी कर धरा पर चला जाता है आज ये जीवात्मा अपनी संसारिक जीवियात्रा को समाप्त करकी आपके बुलावे पर आपके पास आ रही है हमारी विनमर रूप से प्राफना है कि आप इस जीवात्मा को शंती प्रदान करते हुए अपने चरनों में स्थान दे और श जुरूरी नहीं है कि इस प्राफना में आपको यग्या करें हमन करें वो कुछ करें ये सिंपल रूप से एक प्राफना है जो कि भैम भ्रम अडम्रों से रही थे शक्ति कोई अब किसी भी धरह में जाओ तो शक्ति है उसका नाम अल्ला है वैगरू है गोड है रादस्वाम यह निरंकार है किसी रूप में उस शक्ति को प्राफना कीजिये क्यों कि वीर पीर देवी देवता याक्ष गंदर व्राक्षस भी इस शक्ति की पूजा करते हैं उप्रोक्त प्राथना के उप्रांत मृतक श्रीर को अगनी देकर अंसिंसकार कर देना चाहिए रत प्राश आए व्यक्तियों को शोक ग्रसित प्रिवार के घर जाना चाहिए कुछ समय माँ बैठ कर प्रिवार के सरस्यों को मन की शांती देने के लिए ये बात अवश्य स्पस्ट कर देनी चाहिए कि जो इस संसार में आया है उसका जाना निशित है हर इंसान को इश्वर की रजा के आगे सिर जुकाना है पड़ता है वहापर शोक समय का दिन निशित करकर सबी को बता देना चाहिए साथमे ये स्पस्ट कर देना चाहिए कि आठमे दिन शोक साथ होगी तो उसके अपने कर्मों का फल होता है ये थी एक छोटी सी बात जो मैंने आपको बताई कि प्राथना कैसे करते हैं और आठवे दिन शोक जुरूर रखें साथ दिन तक उनके परिवार में जाएं तो ये लेकिन इसके बाबजूद कही जो परिवार देखें हैं जो पुराने ह वो अभी तक रूडी वादी परिवार की समाज की रितियों को चलते आ रहे हैं और उनके घर कोई जैसे इनसान मर जाता है तो उनको ये खत्रा लग जाता है कि दो दो लाख तीन तीन लाख लग जाएंगे इस परिवार की रिती रिवाज को रखने के लिए ऐसा कुछ नही हैं यदि आपकी जेव में 10 रपे हैं तो सिर्फ एक सिंपल ये पराथना करकर आप मान समान पुर्वक उस शव को आप पराथना करें और अंतियश्टी कर सकते हैं जैसे भी आपको आप हिंदू है तो उसको अगनी की भेंट दे दें आप मुसलमान है तो उसको दफना दें ये सभी कहने का मतलब है कि मृत्यू के अपराथन जो भी करम कांड किये जाते हैं वो हमारे इंसान की मन के शांति के लिए होते हैं और जितना यथा शक्ति संबभ होता है आप उतना करें अन्यथन ना करें लेकिन जो ये मैंने बताया ये इसको जरूरी करें और साथ ही किसी भेम से ब्रम से अडंबर से हमेशा दूर रहें और आप ये जानने की कोशिश करें जो आत्मा है जिसने नया शरीर धरन करना है वो अपने करमों का फल भोगती है उसको कोई दिया बगारा नहीं चाहिए कोई रास्ते में जाने के लिए कुछ और चीज नहीं चाहिए क उसने अपने करमों का फल भोगना है अब आपको ये एपिसोड कैसा लगा आपको आशा है कि आपको विचार अच्छे लगे होंगे नहीं अच्छे लगे तो हम आपके लिए माफी चाते हैं क्योंकि ये हमारे नीजी विचार होते हैं और जुरूरी नहीं कि आपको हमेशा अच्छे ही लगे लेकिन यह दिया आपको अच्छे लगे हैं तो इसको शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और ताकि हमारा होस्रा बढ़ता जाए धन्यवाद एक बात बताना मैं भूल गया दूसरे या तीसरे दिन जब आप देखें कि अस्थिया यनि राख ठंडी हो गई है तो इस मृतक शरीर की अस्थिया एकत्रित कर लें और अपनी आस्था, विश्वास, शद्दानसार जहां भी चाहें आदर सहित बहते जल में परभाईत कर दे ये अवश्य ध्यान रखें कि भैता जलो ताकि एक जगा वो ना बैठें, एक जगा एकत्रित होकर कहीं गंद ना फलाएं, वो बह जाएं, ये आप जरूर ध्यान रखें सबीको नमस्कार, के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो क्रिपाय करके कर लें, धन्यवाद